जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, कितनी भी पूजा पाठ कर लो, जब तक अपने घर में ये एक काम नहीं करोगे जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी, तो कोई पूजा पाठ नहीं लगेगी आपकी। ठीक है, आपके देवी देवता तक पहुंचेगी ही नहीं तो लगेगी कहाँ से। और बात ऐसी है, जब आप पूजा पाठ करते हैं तो अपने देवी देवता से कुछ ना कुछ तो मांगते ही ज़रूर हैं मनोकामना में, अपनी दुआओं में, है ना। तो जब मांगते हैं तो आपके साथ क्या होता है कि आप ये एक काम नहीं करते, उसकी वजह से आपकी कोई मनोकामना पूरी नहीं होती, कोई काम नहीं होता। और फिर आप बोलते हैं कि हम तो पूजा पाठ करते हैं, हमारे काम क्यों नहीं होते, हमारे कामों में क्यों रुकावटें आ रही है। तो देखिए, कहीं ना कहीं आप एक गलती करते हैं, जो गलती मैं आपको वीडियो में बताने जा रही हूँ। अगर आज से या कल से आपने इस गलती को सुधार लिया, फिर उसके बाद अब आप अपनी आंखों से देखना चमत्कार कि जो आप पूजा पाठ करेंगे वो आपके देवी देवता तक पहुँचेगी। और भाई पूजा पाठ तो देवी देवता तक जाएगी ही, और उसके बाद भाई जो भी देवी देवता से आप काम कराओगे वो काम भी आपके हंड्रेड परसेंट होंगे। तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगी, आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि लास्ट तक देखेंगे तभी आपकी समझ में आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखेंगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आएगा। तो देखिए, बताने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो जल्दी से चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। तो देखिए भक्तों, चाहे आप कितनी भी पूजा पाठ क्यों ना कर लो, चाहे कितने भी बड़े बड़े हवन अपने घर में कर लो, जब तक आप अपने घर में ये एक काम नहीं करोगे तो कोई भी पूजा पाठ आपकी नहीं लगेगी और ना आपका कोई काम होगा। तो अब मैं आपको एक कार्य बता रही हूँ, ध्यान से सुने और बिल्कुल बारीकी से इसे समझें। तो देखिए, अधिकतर करके लोग क्या गलती करते हैं कि जब अपने घर में अपने देवी देवता की पूजा करते हैं, अपने भगवान की करते हैं, तो वो गलती ये करते हैं, सुबह उठते हैं, स्नान करते हैं, स्नान करके डायरेक्ट पूजा कर लेते हैं, ठीक है, जो कि आपको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले जब आप सुबह स्नान करते हैं, स्नान करके एक लोटा पानी का सूर्य देव को चढ़ाएँ, एक लोटा माँ काली को चढ़ाएँ और एक लोटा अपने पितृदेव को चढ़ाएँ। तीन शक्तियों को आपको एक एक लोटा ज़रूर चढ़ाना चाहिए। अगर आप एक एक लोटा इन शक्तियों के नाम से रोज़ सुबह उठते ही पानी का चढ़ाएँगे तो फिर देखना कि आपकी पूजा पाठ कितनी तेज़ी से लगेगी और आपके काम कितनी तेज़ी से रॉकेट की तरह होने लगेंगे, आपके देवी देवता करेंगे। तो ये गलती करना बंद कर दो, अपने देवी देवता को लोटे भर के पानी ज़रूर चढ़ाओ सुबह। और एक और बात बता दूँ आपको, जब आप अपने घर के मंदिर में पूजा पाठ करते हैं, मंत्र जाप करते हैं, कुछ भी करते हैं, उस समय आपको क्या करना चाहिए, जैसे मान लीजिए आप कोई भी माँ काली के मंत्र को जप रहे हैं तो मंत्र आपको ऐसी जगह बैठ के जपना चाहिए जहाँ आपके आसपास कोई ना आए। अभी कुछ लोग क्या करते हैं कि अपने फैमिली में सबके सामने बैठ के मंत्र जपते रहते जपते रहते और उनके आसपास उनकी फैमिली वाले घूमते रहते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो आप साधना कर रहे हैं, कोई भी मंत्र जप रहे हैं, तो उसकी जो पूजा है वो आपके देवी देवता तक नहीं पहुँच रही है। क्यों नहीं पहुँच रही? क्योंकि आप ये गलती कर रहे हैं कि आप कभी भी कोई मंत्र जपते हैं तो एक अपने मतलब अलग जगह पे जपे जहाँ पे कोई आपके घर का आए ना जाए, ठीक है। इस बात का भी ध्यान रखना। और हमेशा एक बात और ध्यान रखना कि कभी भी अमावस्या हो या पूर्णमासी हो, इन दिनों में आप लोगों को अपने घर के पितरों को भी पूजना चाहिए। जब तक आप अपने घर के पितरों को नहीं पूजोगे तब तक आपका कुछ भी नहीं है, आप कुछ नहीं बन सकते ज़िंदगी में, ना आपसे कोई देवी देवता खुश होएगा। सबसे पहले अपने घर के पितृ होते हैं। मान लीजिए आपके घर की कुल देवी देवता भी होगा ना, वो भी आपसे खुश नहीं होगा, क्योंकि आपने जब अपने घर के पितरों को ही नहीं पूजा तो आपसे देवी देवता कैसे प्रसन्न हो जाएंगे। कभी किसी भगत से मिलना या तांत्रिक से मिलना और उससे इसी चीज़ के बारे में पूछना जो मैं अभी आपको बता रही हूँ कि पितरों को पूजना ज़रूरी होता है या नहीं, और वो आपको बताएगा कि भाई हम जो आज भगत बन के बैठे हैं, हम जो तंत्र मंत्र विद्या सब कुछ सीखे हैं, हम अपने पितरों की वजह से सीखे, क्योंकि पहले हमें अपने पितरों की सेवा करनी पड़ती है, फिर उसके बाद हम अपने देवी देवता की करते हैं, तब जाके हम अपनी पूजा पाठ में सफल होते हैं। तो ऐसे ही आपको भी पूर्णमासी वाले दिन, अमावस्या वाले दिन अपने पितरों को लौंग बतासे का भोग लगाना चाहिए और लौंग बतासे के साथ आपको अपने घर पे खीर बना के एक एक चम्मच अपने सभी पितरों के नाम से तपानी चाहिए अग्नि के ऊपर, ठीक है। और ये गलती करना आप बंद कर दो जो जो मैंने बताई है, और ये काम करना शुरू करो। उसके बाद देखो कि कोई भी आपको जीवन में नहीं रोक सकता, आपकी पूजा पाठ भी लगेगी।
जो पूजा पाठ आप कर रहे हैं अपने देवी देवता की, वो भी आपकी लगेगी। और उसी के साथ साथ आपके जो काम पहले से नहीं होते थे, जिनमें रुकावट या कुछ भी आती थी, वो काम भी आपके तुरंत होने लगेंगे जब आप ये गलतियाँ करना बंद करेंगे और अपने घर में ये काम करना शुरू करेंगे जो जो मैंने अभी आपको वीडियो में बताए हैं। चाहे देखिए आप काली माँ को पूजो, चाहे किसी भी देवी देवता को पूजो, लेकिन उससे पहले अपने घर के पितरों को पूजा जाता है। जब तक समझ लो आपके घर के पितृ खुश नहीं है ना, तब तक आप भगत भी नहीं बन सकते। समझ लो आपसे कोई देवी देवता खुश नहीं है, तो इसलिए अपने घर के पितरों को पूजो। और अगर आपको अपने पितरों के नाम भी नहीं पता है तो आपके घर में कोई बड़ा बुजुर्ग हो, उसको ज़रूर पता होगा, उससे पूछ के अपने पितरों का पूजन भी ज़रूर करें अमावस्या वाले दिन और पूर्णमासी वाले दिन। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें।